नमस्कार दोस्तों, welcome to physical shine pefi classes. Friends, माफ़ी चाहूँगा कि नेटवर्क थोड़ा मेरा जो था काफ़ी ज़्यादा इंटरमिटेंट था, सो that मैं आप लोगों को वीडियो जो है लाइव कंटिन्यू नहीं कर पाया, इसलिए अभी मुझे थोड़ा सा वीडियो रिकॉर्ड करके आप लोगों को अपलोड करके मुझे देना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स कोई बात नहीं, देखिए जैसा कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है सिक्सटीन मार्च को है, ठीक है, सिक्सटीन मार्च को आज नोटिफिकेशन आ गया है आप लोगों का। एक आध दो दिन में हो सकता है कि आपका जो डिस्ट्रिक्ट सेंटर से एग्ज़ाम सेंटर है वो भी हो सकता है अपलोड हो जाएगा। उसके बाद पता चलेगा कि जो है आप लोगों की तैयारी जो है कैसी है, ठीक है। अभी मेरा ये फंडा है कि आप लोगों ने जितना भी पढ़ा है वो आपकी तैयारी कितनी लेवल तक हो चुकी है, वो आप यहाँ से आप जो है एक तरीके से प्रिलिमिनरी टेस्ट दे सकते हो, जिससे कि आप लोगों का क्या छूटा है, क्या क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया है, उसको आप फिर से रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जो मैं क्वेश्चन फ्रेम किया हूँ फ्रेंड्स, हैंड रिटन नोट्स हैं। अभी तो अभी तो मेरे पास ज़्यादा डिजिटल बोर्ड और मैराथन क्लास कराने के लिए ज़्यादातर एक तरीके से एड्स नहीं है, कम्युनिकेशन एड्स जो होते हैं, बट होपफुली कुछ ही दिनों, कुछ ही सालों में, दिन तो नहीं कह सकते, एक आध दो साल में ये भी हो जाएगा। तो अभी तक तो आप लोगों को इसी तरीके से कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बट ये जान लीजिए कि जो डिजिटल बोर्ड पे जो पढ़ाई हो रही है उससे कम यहाँ पर नहीं होने वाली है, तो इसकी तो मैं गारंटी देता हूँ, स्पेशली bpsc के लिए। अगर विश्वास है आप लोगों को तो जब एग्ज़ाम में आप बैठेंगे, जो क्वेश्चन का लेवल होगा, जो क्वेश्चन का पैटर्न होगा, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, हूबहू आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा जैसा कि मैंने यहाँ पर आप लोगों को फ्रेम करके यहाँ पर बनाया हुआ है क्वेश्चन। आप लोगों को थोड़ा सा दिखा देता हूँ झांकी, ठीक है। अभी इन सब सारे क्वेश्चन को मैं कराऊंगा, ठीक है, ये सब सारे क्वेश्चन को मैं कराऊंगा। तो जो लास्ट वीडियो था जिसमें मैंने आप लोगों को एक टास्क दिया था मैचिंग वाला कि मैच कीजिए, तो एपिन का किससे मैच था, टे थ्री एपन का क्या था, केलिस का क्या था, डेलिकोस का क्या था। तो ईमानदारी से बता दीजिएगा कमेंट्स में किसके किसके सही थे, ठीक है। तो देखिए जो एपिन होता है फ्रेंड्स, एपिन मतलब होता है एस, एस मतलब होता है म्यूल्स, म्यूल्स मतलब जो घोड़ियाँ होती हैं, ठीक है, घोड़ियाँ, घोड़ियों का रेस होता है, उसे एपिन कहते हैं। क्लियर हुआ इसका? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, म्यूल्स रेस को एपिन भी बोलते हैं। एक सेकेंड, ठीक है। तो और टेथ्री एप्पन क्या होता है फ्रेंड्स? टेथ्री एप्पन, टेथ्री एप्पन, इप्पन मतलब टेथ्री मतलब चार, चार घोड़ों द्वारा रेस। तो इस तरीके से इसको मैच कर देंगे। ऐसी मैचिंग का क्वेश्चन एक आएगा, केलिस होता है घोड़ों द्वारा ही दौड़ा जाता है, लेकिन सिक्स सर्किट होता है, ठीक है। तो छः सर्किट, एक सर्किट, दो सर्किट, तीन सर्किट, चार सर्किट, पाँच सर्किट, छः सर्किट, यानी छः सर्किट वाले रेस को जो घोड़ों द्वारा किया जाता है उसे केलिस कहते हैं। लास्ट वाला बचा ही क्या, कौन था? डोलिकोस बचा था। डोलिकोस जो था सेवन ट्वेंटी सेवन से लेकर ट्वेंटी स्टेडियम लेंथ तक का जो रेस होता है उसे डोलिकोस कहते हैं। होपफुली आप लोगों को इसका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट जो बचा हुआ पार्ट था आप लोगों का वो है यहाँ पे देखिए पैरालंपिक्स, स्पेशल ओलंपिक, इन दोनों में आपको अंतर पता होना चाहिए। पैरालंपिक्स जो होता है कि जो कि आपकी फिजिकल डिसेबिलिटी से रिलेटेड होता है, और जो स्पेशल ओलंपिक होता है वो आपके मेंटल डिसेबिलिटी से रिलेटेड होता है। इसके फर्स्ट कब खेला गया था और इंटरनेशनल मान्यता, अंतर्राष्ट्रीय मान्यता कब मिली थी, यही सब क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो आप लोगों को अगर कंसेप्ट क्लियर है, ईयर क्लियर है, देखिए मेरा सबसे बड़ा ड्राबैक ये रहता है कि मुझे फैक्चुअल डेटा ना 1988 में कहाँ पे हुआ था, क्या हुआ था, ये सब तो मुझे थोड़ा सा इसमें समझने में ना, याद करने में स्पेशली मुझे याद करना वाला जो चीज़ होता है थोड़ा सा दिक्कत होता है, इसलिए मेरे थोड़े स्कोर जो है ना कम आते हैं। और ये रही बात नेट वोट की, तो वहाँ पे कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कंसेप्चुअल में मैं एकदम फाड़ देता हूँ एक तरीके से समझ लो। और मतलब पहली बार मेरा नेट नहीं हुआ था, बाकी तो जितनी बार दिया तीन चार बार और अच्छे अच्छे मार्क्स में क्वालिफाई किया हूँ। पचपन परसेंट चौवन परसेंट तो कम, इससे कम तो कभी रहा ही नहीं, ठीक है। तो चलिए छोड़िए, अभी तो हम bpsc का एग्जाम दे रहे हैं, तो जो मेरा डिमेरिट है उसको मैं बता दे रहा हूँ, बट आप लोगों के साथ ऐसा शायद नहीं होगा कि आप लोगों को डेटा याद ना हो। तो आप लोगों को डेटा क्या याद करना है, देखिए कम से कम डेटा याद करना है, जो डेटा याद करना है, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वही मैं बता रहा हूँ। तो पैरालंपिक्स गेम जो है इसको पूछा जा सकता है कि कब से शुरू हुआ था, तो 1988 से शुरू हुआ था सियोल में, यानी साउथ कोरिया में जगह है सियोल, यानी कि उसकी कैपिटल है सियोल, वहाँ से इसका जो है स्टार्ट हुआ था। तो ओलंपिक के समानांतर पैरालंपिक्स मतलब होता है पैरेलल टू द ओलंपिक्स। देखिए ये सब क्लास में ले चुका हूँ मैं, तो सोच रहा हूँ कि आप लोग पिछला वीडियो अगर देखे होंगे ना जो मैं टी आर ई टू में बनाया था, तो आप लोगों को फिर से एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। पैरेलल टू ओलंपिक्स होता है, ठीक है। मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ, बहुत टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का। इंटरनेशनल पैरालंपिक गेम्स कब शुरू हुआ था, कहाँ से शुरू हुआ था और कमेटी कब बनी थी, इंटरनेशनल कमेटी। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको पता तो चली गया पैरालंपिक्स कब गेम स्टार्ट हुआ था, 1988 से। उसके एक साल बाद ही इंटरनेशनल यानी अंतर्राष्ट्रीय मान्यता इसको मिल गई थी और उन्नीस सौ नवासी में इसका जो है पैरालंपिक्स कमेटी बन गई थी, यानी आईपीसी बन गया था। डेट याद कर लीजिए 22 सितंबर उन्नीस सौ नवासी। और उसके साथ साथ एक क्वेश्चन और याद करा दे रहा हूँ, देख लीजिएगा आप लोग, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन दिवस ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सितंबर में ही मनाया जाता है, 16 सितंबर को, इसलिए मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि ये भी एक क्वेश्चन आ सकता है आपके जीएस पार्ट में, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम शीत ओलंपिक गेम्स कहाँ से स्टार्ट हुए थे? Paralympics games, sorry Paralympics games कहाँ से स्टार्ट हुए थे? तो देखिए 1988 में पैरालंपिक्स स्टार्ट हुआ था, तो वही सेम चीज़ होगा 1988 स्वीडन में। ये जो तीन चीज़ देख रहे हो आप लोग फीदर टाइप का, ये आरजीबी, आरजीबी मतलब red green and blue, RGB यानी नीला लाल और हरा, इसका जो है सिंबल होता है, ठीक है, सिंबल ऐसे होता है। स्पेशल ओलंपिक मैंने बताया था मेंटल डिसेबिलिटी, देखिए कहाँ से स्टार्ट हुआ था, कैनेडी, कैनेडी जो श्रीवर थे, यूनिस श्रीवर द्वारा इसको आयोजित किया गया था 1962 में। सबसे पहला जो गेम खेला गया था स्पेशल ओलंपिक 1968 शिकागो में, इसको याद कर लीजिएगा फ्रेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका जो है लोगो पूछ सकता है, थीम पूछ सकता है, joy and happiness, joy means जुराब, जॉय मीन्स जुराब, जुराब द्वारा अडॉप्ट किया गया था। ये देखिए यहाँ पर लिखा हूँ मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो it means something is most important, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन पूछ सकता है कि जॉय एंड हैप्पीनेस जो थीम है स्पेशल ओलंपिक का, वो किसके द्वारा अडॉप्ट किया गया था, तो आपको पता होना चाहिए जुराब सेरेटेली द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पेशल ओलंपिक गेम्स किसके द्वारा खेला जाता है, तो यहाँ पर शारीरिक अक्षमता यानी फिजिकल डिसेबिलिटी, मानसिक विक्षुब्धता यानी कि मेंटल डिसेबिलिटी, दोनों या फिर कोई नहीं। इसी तरीके से क्वेश्चन जो है bpsc पूछता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए mental disability is made for Special Olympic Games और जो फिजिकल डिसेबिलिटी होता है पैरालंपिक गेम। देखिए फ्रेंड्स, मैं हिंदी में थोड़ा सा वीक हूँ, हालांकि हिंदी मीडियम में था, बाद में मैं ग्रेजुएशन से इंग्लिश मीडियम में आ गया था, तो मेरे थोड़ी हिंदी की राइटिंग और प्लस कहीं स्पेलिंग मिस्टेक हो तो थोड़ा सा माफ़ करना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन भी पूछा गया, स्पेशल ओलंपिक गेम्स को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता कब मिली थी? स्पेशल ओलंपिक गेम्स को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता देखिए 1988 में स्टार्ट हुआ था, तो 1988 में ही मिल गया था इसे, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, most of the people attempted wrong answer, ठीक है। इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, जो क्रम है, यानी सबसे पहले पैरालंपिक्स हुआ था कि प्राचीन ओलंपिक हुआ था, आधुनिक हुआ था या स्पेशल ओलंपिक हुआ था, और यहाँ से कोट का मैच करना है। इसको आप लोग वीडियो को पॉज करके जरूर दीजिएगा, बट मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए सबसे पहले प्राचीन ओलंपिक गेम्स हुआ था सात सौ छिहत्तर बी सी ई, यानी बिफोर क्राई क्राइस्ट एरा, ठीक है, इसका फुल फॉर्म था बी सी ई का। आधुनिक ओलंपिक आपको पता ही है अठारह सौ छियानवे ईस्वी से स्टार्ट हुआ था, तो ये दोनों तो सबसे पहले हुए थे, आपको पता ही है, तो यानी सी पहले होगा, यानी प्राचीन ओलंपिक सी सी पहले होगा, तो यानी सी इधर भी इधर भी इधर भी, यानी पहला ऑप्शन कट गया। अब देखिए डी, डी तो पहले ही होगा क्योंकि आधुनिक ओलंपिक अठारह सौ छियानवे में हुआ था, बाद में स्पेशल और पैरालंपिक्स हुआ था, तो डी आ जाएगा। तो डी किस किस में है, इसमें है और इसमें है, तो यानी चौथा ऑप्शन कट गया। अब आपको इसी में से फाइंड आउट करना है। इसमें से फाइंड आउट करने के पहले आपको पता होना चाहिए स्पेशल ओलंपिक गेम्स पैरालंपिक्स, मैंने आपको याद करा दिया था। स्पेशल ओलंपिक गेम्स जो हुआ था 1968 से स्टार्ट हुआ था, और पैरालंपिक गेम्स मैंने बताया था 1988 से स्टार्ट हुआ था। इट मीन्स 1968 जो है पहले आता है, तो यानी कि ए जो है पहले आएगा, तो यानी कि दूसरा आंसर जो है पहले आ जाएगा। इसी तरीके से क्वेश्चन जो है bpsc इस बार पूछेगा फ्रेंड्स, नहीं आप कहना क्या मैं कह रहा हूँ, ठीक है। विचार कीजिए, क्या विचार कीजिए भैया कि कौन सा कथन सही है कौन सा नहीं है। एक है केवल तीन है, ऐसे ही क्वेश्चन देखिए पूछ रहा है। पिछला या tre2 दिए होंगे तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछा था, केवल इसमें से तीन सही है, केवल इसमें से दो सही है, केवल इसमें से एक सही है, या सभी सही है, ठीक है। इसी तरीके से क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या दिया है, पहला विचार क्या है, स्टेटमेंट क्या है, पैरालंपिक शारीरिक क्षमता लोगों द्वारा खेला जाता है, बिल्कुल सही, मैंने अभी जस्ट बताया। स्पेशल ओलंपिक में मानसिक विक्षिप्तता वाले लोग प्रतिभाग करते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा, स्पेशल ओलंपिक को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता कब मिली थी, मैंने बताया था उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में मिली थी, ये भी सही है। यूनिस कैनेडी द्वारा स्पेशल ओलंपिक गेम शुरू हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी सही है। यानी टोटल जो है चारों ऑप्शन जो है इसमें सही है, तो यानी ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी फोर्थ नंबर। देखिए इसमें थोड़ा सा फैक्चुअल है, याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछली बार भी पूछा हुआ था क्वेश्चन tre2 में, पिछली बार अगर वाइस प्रेसिडेंट पूछा है तो इस बार एग्जीक्यूटिव काउंसिल पूछ देगा, ठीक है। तो वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं नाइन होते हैं friends, I O A, I O stand for, कभी कभी फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन द्वारा, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन होता है आईओए का फुल फॉर्म, इसमें नाइन जो है वाइस प्रेसिडेंट होते हैं और एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो होती है टोटल जो होती है दस होती है। इसको बस मगअप कर जाइएगा, ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट जो है यहाँ पर मैंने बताया था आपको, देखिए डीपीएड जो होता है नाइन टेंथ के, डीपीएड जो होता है ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। इसमें मैच कीजिए, क्लास वन टू एट्थ तक होता है। बीपीएड जो होता है केवल थियरी लेसन प्लान जो है नाइन टेंथ का लेते हैं, इलेवन ट्वेल्थ का थियरी लेसन प्लान नहीं लेते हैं, जबकि उनको गेम वोम खिलाना बीपीएड करा सकता है इलेवन ट्वेल्थ का, ठीक है। लेकिन एमपीएड जो होता है थियरी क्लास भी ले सकता है इलेवन ट्वेल्थ का और असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकता है, ठीक है, ग्रेजुएशन वालों को भी पढ़ा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से कौन सा कोर्स यूजीसी द्वारा अप्रूव्ड है और एनसीटीई द्वारा अप्रूव्ड नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये ऐसा tre2 में इस तरीके से क्वेश्चन आया हुआ था और इस बार भी मैं एक्सपेक्ट यही कर रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो को देखते देखते मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल को लाइक नहीं किए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नोटिफिकेशन बेल नहीं ऑन किए, फिर से रोना मैं गा रहा हूँ, आप लोग एक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। देखिए केवल तीन कोर्सेज जो है फ्रेंड्स एनसीटीई द्वारा जो है अडॉप्ट किए गए हैं, यानी कि अप्रूव्ड किए गए हैं, मान्यता दिए गए हैं। उन तीन कोर्सों को आपको पता होना चाहिए कौन कौन से है physical education में, बीपीएड है, डीपीएड है और एमपीएड है। इसके अलावा जितने M P E S, B P E S, B P E, all are courses is are approved by UGC but not approved at all by NCTE. देखिए एनसीटीई का फुल फॉर्म पूछा था tre2 में, हो सकता है आप लोगों को याद ना हो, मैं फिर से रिवीजन करा देता हूँ। एनसीटीई का फुल फॉर्म क्या होता है, national council of teacher education, एक जो है इसका पूछा गया था। हो सकता है इस बार यूजीसी का फुल फॉर्म पूछ ले, तो आपको ये भी पता होना चाहिए, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक्सप्लेनेशन भी दे दिया था।
ठीक है। इस बार क्वेश्चन हो सकता है पीडीएफ का फुल फॉर्म पूछ ले। पीडीएफ ये वाला नहीं है जो आप प्रिंट लेते हो पीडीएफ का, ठीक है, ये वाला है पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप, इसको याद कर लीजिएगा। फीबा का संबंध किससे है? देखिए बैट बास्केटबॉल से है फ्रेंड्स, बहुत ईजी था। भारत में केवल कितने, देखिए क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है, भारत की कितनी जनसंख्या जो है स्पोर्ट्स में प्रतिभाग करती है। बहुत शर्म की बात है कि हमारे इंडिया की पॉपुलेशन जो है अभी वर्ल्ड की नंबर वन पॉपुलेशन हो चुकी है, but we people only five percent of the majority of population is participating in the sports event. कितनी शर्म की बात है यार। इसीलिए हम लोग जैसे शिक्षकों को भर्ती किया जा रहा है, ठीक है, तो ताकि इनका मोटिवेशन लेवल बढ़ा सकें और खेलकूद का माध्यम जो है बढ़ा सकें, ठीक है। और संतोष ट्रॉफी, देखिए क्वेश्चन आ भी चुका है, हो सकता है रिपीट भी कर लें कि किस गेम में नॉकआउट टूर्नामेंट, कौन सा गेम जो है फुटबॉल का नॉकआउट टूर्नामेंट होता है, तो संतोष ट्रॉफी होता है एकमात्र। खेलो इंडिया गेम कब से शुरू हुआ था, ये भी क्वेश्चन आ चुका था, घिसा पिटा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन है, 2017-18, ठीक है। और खेलो इंडिया सत-, 2017 से 20 तक बजट कितना एलोकेट हुआ था, कितना बजट हुआ था भाई, एलोकेट कितना हुआ था, देखिए आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसलिए मैं इसको सोचा कि कहीं ऐसा ना हो कि पुराना बजट पूछ दे। ये सेंटर सब्जेक्ट है, सेंट्रल स्कीम है, सेंटर की स्कीम है खेलो इंडिया, तो हो सकता है बजट जो है आजकल जो है गवर्नमेंट जो है बीजेपी प्लस जो है आपकी नीतीश सरकार का बना हुआ है, तो गठबंधन का है, तो इसमें पूछ सकता है खेलो इंडिया का बजट एलोकेशन जो है कितना था, तो पुराना है तो 1756 आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक भी करते चलिए, और आपके सुझाव हो अगर कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ बताइएगा। देखिए एक होता है ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल फ्रेंड्स, देखिए मैंने बहुत कोशिश किया कि आप लोगों को हिंदी में ही समझाऊं और इसीलिए मैंने नोट्स बनाया है, ठीक है। तो ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल क्या होता है, इसे बोलते हैं स्टेजेस ऑफ चेंजेस। मान लीजिए एक आज आप बच्चे हो, फिर उसके बाद यंग हो जाते हो, फिर उसके बाद बुजुर्ग बन जाते हो, इस तरीके से स्टेजेस ऑफ चेंजेस होते हैं, बदलाव के जो है क्रम है। तो यदि कोई गलत चीज़ें अगर हम अडॉप्ट कर लेते हैं, like smoking, drinking of wines, ये सब चीज़ें हम अगर मान लीजिए गलत चीज़ें अडॉप्ट कर लेते हैं तो उसको हम कैसे बदलाव करेंगे, क्या स्टेजेस होंगे, ये क्वेश्चन होता है। इसी को बोलते हैं ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल बोलते हैं, जिसे हम स्टेजेस ऑफ चेंजेस भी बोलते हैं। तो इसको आप याद कैसे करेंगे, ये न्यूमोनिक है मेरे लिए बना, मैंने बनाया था, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। पीसी पामा, पीसी पामा यानी कि छः स्टेज है टोटल ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल के, जो कि स्टेजेस ऑफ चेंजेस में आते हैं। पीसी पामा, पी स्टैंड फॉर होता है pre contemplation, C stand for होता है contemplation, P stand for again P stand for preparation, फिर ए स्टैंड फॉर होता है action, then M stand for होता है maintenance, then A stand for adoption. Adoption सबसे लास्ट में आएगा। देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं इस संक्षिप्त में बता रहा हूँ। जो पीसी पामा है टोटल छः स्टेज होते हैं स्टेजेस ऑफ चेंजेस के।
कभी-कभी क्वेश्चन ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल भी पूछ सकता है कि कितने मॉडल होते हैं, कितने इनके क्रम होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए छः क्रम होते हैं, ठीक है। तो स्टेजेस ऑफ चेंजेस क्या-क्या होते हैं, तो पहला जो चेंज होता है प्री कंटेम्पलेशन, यानी कि कंटेम्पलेशन मतलब होता है कि अनिच्छा, इच्छा होता है प्री, यानी कि प्री अनिच्छा होता है, यानी कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि स्मोकिंग जो है very injurious to your health, ठीक है, लेकिन आप कहते हो अरे कुछ नहीं होता, तो ये क्या है, प्री है, प्री यानी पहले आप लोगों को पता चलता है कि अरे कुछ नहीं होता है, ऐसा बकवास है, तो इसे बोलेंगे प्री कंटेम्पलेशन। कंटेम्पलेशन मतलब होता है आपको पता चल गया है, ठीक है, कि ये जो है डेंजरस है, यानी कि उसका जो है कहीं ना कहीं कैंसर, माउथ कैंसर या फिर लंग इन्फेक्शन या फिर आप लोगों को अस्थमैटिक का प्रॉब्लम, तो ये सब क्या होगा पता चल गया तो एक कंटेम्पलेशन हो जाता है, पता हो जाता है, तो इच्छा पता चल जाता है कि ये चीज़ें हैं। प्रिपरेशन, फिर उसके बाद आप प्रिपेयर करेंगे कि चीज़ों को कि कैसे इसको जो है ख़त्म किया जाए, उसके लिए आप लोग अलर्ट हो जाएंगे। अलर्ट होने के बाद आप उसके प्रति जो है एक्शन यानी कार्रवाई करेंगे, यानी कि एक दिन में आप मतलब एक सप्ताह में पाँच दिन जो है आप वर्कआउट करना स्टार्ट कर देंगे कि उसको ख़त्म करना है मुझे बस, ठीक है, उसे एक्शन लेना स्टार्ट कर देंगे। देन मेंटेनेंस, मेंटेनेंस का जो पीरियड होता है फ्रेंड्स सिक्स मंथ्स के पहले से ही स्टार्ट हो जाता है, यानी एक्शन से मेंटेनेंस का बीच जो होता है छः महीने से स्टार्ट कर देते हो आप मेंटेनेंस, उस पर रिहर्सल करने लगते हो, ठीक है। जैसे ही आप उस, उसको मेंटेनेंस यानी मेंटेन करते रहते हो, उस क्रियाकलाप को अवॉइड करते रहते हो जो कि आपकी हेल्थ के लिए डेंजरस है, तो फिर उसके बाद का जो पीरियड होता है एडॉप्शन हो जाता है, यानी आप इस चीज़ों को एडॉप्ट कर लेते हो, यानी गुड बिहेवियर को आप एडॉप्ट कर लेते हो, मॉडिफाई कर लेते हो और बैड बिहेवियर को टर्मिनेट कर देते हो। तो यही था ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल। होपफुली आप लोगों को समझाने में मैं आ, सफल हुआ होऊंगा। तो अब देखते हैं किस स्टेज में लोग अपने व्यवहार को छः महीने पहले से चेंज करने लगते हैं। तो किस स्टेज, जो ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल था उसको मैंने बताया था आपको, मेंटेनेंस स्टेज जो होता है छः महीने पहले से स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको पता चल जाता है और एक्शन करने लगते हैं। क्वेश्चन देखिए कैसे आ सकता है, इसको देखिए सीक्वेंस में करने के लिए आ सकता है कि कौन सा क्रम पहले है कौन सा बाद में है, तो आपको याद होना चाहिए पीसी पामा याद कर लो। पीसी मतलब पी जो पहला वाला होगा वो प्री होगा, ठीक है, बस इसको याद कर लीजिए, बाकी सब पीसी पामा ही आएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हाउ मेनी स्टेजेस। देखिए एक क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि ट्रांस थियोरेटिकल मॉडल में कितने स्टेजेस हैं, तो पीसी पामा मैंने बताया ही था, पीसी पामा कितने वर्ड का है, छः वर्ड का है, तो छः वर्ड का है तो छः स्टेज हो गए, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सिक्स स्टेज। सबसे पहले क्रम पूछ सकता है, सबसे पहला क्रम कौन सा है मैंने बताया था, डिफिनीशन पूछ सकता है मेंटेनेंस का, एक्शन का, टर्मिनेशन का, एडॉप्शन का, ठीक है, इसको याद कर लीजिए। देखिए I refuse to quit smoking, nothing wrong in it, ये कौन सा स्टेज है, यानी कि मैं जो है स्मोकिंग क्विट नहीं करूंगा, मैंने मना कर दिया, नथिंग रॉन्ग इन इट, यानी कुछ गलत नहीं है इसमें अगर स्मोकिंग कर रहा हूं तो। तो ये कौन सा स्टेज है बताइए, आप वीडियो को पॉज कीजिए और ये देखिए कौन सा स्टेज, मैंने कौन सा स्टेज इसमें एलाबोरेट किया। प्री कंटेम्पलेशन भैया, प्री कंटेम्पलेशन आंसर ऐसे ही क्वेश्चन ऐसे ही पूछेगा, ठीक है। कौन सा वेलनेस के छह घटकों में से नहीं है? देखिए सॉरी सात घटक होते हैं वेलनेस के, ठीक है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। उसमें कॉस्मेटिक नहीं होता भैया, ठीक है, कॉस्मेटिक वाला आइटम जो सौंदर्य वाला होता है ना, सौंदर्य शायद इसको हिंदी में बोलते हैं, वो घटक नहीं है वेलनेस का। ये क्वेश्चन आया हुआ था टी आर ई टू में। स्किल संबंधित फिटनेस नहीं है। देखिए स्किल संबंधित फिटनेस टोटल जो होता है पांच है, जो कि मैंने बताया था, एक न्यूमोनिक था, यानी शॉर्टकट मेथड से शार्प बैलेंस करके मैंने बताया था। बैलेंस मतलब कभी-कभी कोऑर्डिनेशन भी देता है, ठीक है, तो आप लोग याद कर लीजिए। S stand for speed, A stand for agility, R stand for reaction time, P stand for power. Power मतलब शक्ति। तो इसमें देखिए कौन सा नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। फ्लेक्सिबिलिटी जो है हेल्थ रिलेटेड फिटनेस है, ठीक है। देखिए डब्ल्यू एच आर, ये मैं जब क्वेश्चन देखा था ना टी आर ई टू में, तो मैंने उस टाइम पे एक दोस्त था, मतलब मेरे बगल के ही लोग थे, वो जस्ट जब एग्ज़ाम का जो टाइमिंग जो था चेंज हो गया था, तो उस टाइम पे मैंने उनको जस्ट बोला था भैया देखो डब्ल्यू एच आर का फुल फॉर्म याद कर लो और इसका जो है फार्मूला याद कर लो कैसे निकालते हैं, ये क्वेश्चन मेरे लिए लग रहा है इंपॉर्टेंट है। और उनको मैंने बताया था और वो जैसे ही गए जब ये क्वेश्चन देखे तो मुझे याद कर रहे थे, बोल रहे थे यार सर मैं आपको याद कर रहा था कि आपने कैसे अनुमान लगा लिया कि यही क्वेश्चन आना है। <laughs> तो ऐसे देखिए जब एग्ज़ाम देते रहेंगे, number of experience, number of, अ, जो आपके चांसेस हैं जैसे अवेल करते रहोगे तो आपका एक्सपीरियंस जो है धीरे धीरे बढ़ता रहेगा, ठीक है। अब I S, अ, जो I S जो यू पी एस सी की जो कोचिंग देता है तो ये थोड़ी ना है कि वो I S ही हो जाएगा वो, तो लेकिन उस चीज़ों से गुजरा हुआ है तो उसको ज़्यादा अनुभव है, इसीलिए जो है वो कोचिंग दे रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया। अब नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, क्या बोलते हैं स्लाइड है, शारीरिक बनावट यानी बॉडी कंपोजिशन किसके द्वारा मापी जाती है। देखिए क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो स-, जो बॉडी कंपोजिशन होती है किसके द्वारा मापा जा सकता है, तो बीएमआई द्वारा मापा जा सकता है भैया, कि कितना मोटा है, अ, थिन है, या फिर आइडियल वेट है, या फिर ओबेसिटी है, या फिर, अ, ओवरवेट है, ओबेसिटी वन ग्रेड है, टू ग्रेड है, थ्री ग्रेड है, ये सब बीएमआई द्वारा नापा जाता है, ठीक है। अगर बीएमआई का चैप्टर अगर आपको पढ़ना है ना, तो मैंने अपने प्लेलिस्ट में डा-, डाल दिया है, बढ़िया है, उसके बारे में वीडियो बना दिया है किसके द्वारा बनाया गया था, क्या फार्मूला था, ये सब सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ना वन पॉइंट फाइव स्पीड से देख सकते हो, ठीक है।
हाइड्रोस्टैटिक वेइंग जो होता है इसके द्वारा भी बॉडी कंपोजिशन मेजर किया जा सकता है। स्किन फोल्ड द्वारा जो स्किन फोल्ड कैलिपर्स होते हैं, कितना फैट की आ, माप है, मतलब मोटाई कितनी है, इससे पता चल सकता है। डब्ल्यू एच आर मैंने बता ही दिया, वेस्ट एंड हिप रेशियो। तो इसमें क्या आंसर हो जाएगा, सही कोट क्या है, केवल एक ए बी, एक सेकेंड, केवल ए बी या ए बी सी या दो से अधिक या कोई नहीं, बताइए फ्रेंड्स। तो इसमें देखिए ए बी सी दिया, जबकि मैंने बताया तीनों आंसर, चारों आंसर सही है, तो यानी कि दो से अधिक आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखिए एक क्वेश्चन है, इलियोनिस दौड़ किससे संबंधित है, कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और आप लोगों में से मैक्सिमम लोग अगर नहीं पढ़े होंगे एनसीईआरटी में तो इस क्वेश्चन को तो मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ नहीं कर पाओगे। इलियोनिस रनिंग जो है फ्रेंड्स एजिलिटी होती है, एजिलिटी जस्ट लाइक जो होता है ना अपना क्या बोलते हैं जिगजैग रन वाला जो होता है, ठीक है, वो इसी, इसी तरीके से एजिलिटी बैलेंस एजिलिटी जो होता है उसको बोलते हैं इलियोनिस रन जो होता है उससे एजिलिटी मापते हैं, ठीक है। फ्लेमिंगो टेस्ट क्या होता है, फ्लेमिंगो टेस्ट जो होता है डायनेमिक बैलेंस के लिए मेजर किया जाता है, ठीक है। अब आ जाइए, इसमें सही सुमेलित नहीं है और ऐसे ही bpsc आंसर पूछता है, ऑप्शन देता है केवल दो, केवल एक, दो से अधिक, तीन से अधिक, ठीक है। तो देखिए फ्लेमिंगो टेस्ट मैंने बताया था डायनेमिक बैलेंस से बिल्कुल करेक्ट है, इसमें पूछा नहीं है तो नहीं के लिए तो कान एकदम खड़े खड़े कर देना एकदम से। प्लेट टैपिंग नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं। बर्पी टेस्ट देखिए पावर का होता है, ये तो हंड्रेड परसेंट सही है, दो सही हो गया। वॉल टॉस टेस्ट जो होता है कोऑर्डिनेशन के लिए होता है, ये भी सही है। प्लेट टैपिंग जो होता है फ्रेंड्स ये पावर के लिए नहीं होता है, जबकि कोऑर्डिनेशन के लिए होता है, ठीक है। तो यही एक ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, केवल और केवल एक आंसर हो जाएगा। इसको आप ऐसी तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था फ्रेंड्स छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और कोई सुधार चाहिए या फिर वीडियो की क्वालिटी और इम्प्रूव करनी है। देखिए मैं मेहनत तो आप लोगों के लिए कर रहा हूँ कि आप लोग जो भी मेरे चैनल से जुड़े हैं, यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपसे ज़्यादा खुशी मुझे होगा, क्योंकि सत्रह तारीख को मेरा भी पेपर है, सोलह तारीख को आपका भी पेपर है। मुझे अपनी भी पढ़ाई करना है, साथ ही साथ मैंने ये सोचा है कि दो घंटे आप लोगों के लिए ज़रूर टाइम निकाल कर आप लोगों को क्वेश्चन फ्रेम करूंगा, सो that जो है आप लोग जो है सेलेक्ट हो जाए तो मुझे भी आत्मसंतुष्टि मिलेगी कि नहीं मेरे द्वारा पढ़ाए गए कुछ लोग जो है सेलेक्ट हुए हैं। So thanks for watching friends, have a nice day.